हमें उस सरकार से बहार कर दिया जो सरकार हमने बनाया था वो नहीं चाहता है कि गरीब का बेटा आगे बढ़े आज आपने देखा कि किस तरीके से जब महागटबंदर का सरकार बना जब तेजर स्विप परसाद यादव जी समाजी की न्याई के लिए काम करने लगे जाती का जनगना करने लगे देज राजे में युवा को नोकरी देने लगे तो फिर भाजपा ने एक सरियन के तहट फिर से सरकार को नितिश कुबार जी को पल्टी करा कर और कहीं न कहीं सरकार को पीछे ढखनने का काम किया आज हमारी सरकार होता तेजर स्विप जी के नित्रुत मे तो इसलिए साथियो इस समय है लड़ने का एक एक युवा साथी अपने आपको मजगूत होईए एक गाह में जाईए एक बूत पे जाईए और संदेश लेके जाईए कि हम आने वाला पीरी के लिए लड़ाए लड़ना चाहते हैं ऐसे लोगों को ताना साथ जो दिल्ली में आप देखिए जिस दुनिया में कहीं पे भी इस तरीके से करपसन नहीं हुआ होगा जिस तरीके से करपसन मोदी जी के सरकार में हुआ एलेक्ट्रक बॉंड के जड़िये आपने देखा किस तरीके से पहले ED का नोटिस फेजता है CBI का जाच कराता है और उसके बाद उसके ले लेता है फिर छोड़ देता है आज ही मर्जशी जैसा हालत है दो दो राज में मुखमंत्री को जेल में डाल दिया गया है आप सभी को पता होगा कि राज में कई मुखमंत्री है देश में लिकिन उसमें से केजरिवाल जी एक नमर का मुखमंत्री थे जो गरीब युवा के लिए इसकूल बनाने का हस्पताल में अच्छा काम कर रहे थे लेकिन ऐसे मुखमंद्री को जेल में डालने का काम किया इस देज में अधिवासी का बेटा मुखमंद्री थे जहारखंड में उन्होंने उनको फरजी पेपर बनाके उनको जेल में डालने का काम किया इसलिए स और खास करके हम अपने भी आईपी पार्टी के तमाम नेतागान सुप्चिंतक को मैं आगरा करूंगा कि यहां पे अपने आपको मानिए कि आप खुद स्वयम कंडिडेट हैं और यहां पे बहन अचना निसा अतार अचना कुमारी जी के लिए आएक एक गौह में घुमिये ए हमारे संदेश को पहुचाईए और एक-एक भोट हमारे राष्टिय जनता दल के लिए लाल्टे चाप नंबर एक पे उनको भोट दिल नवा के और उसको बीजय बनाईए तब आने वाला समय में हमारा पीरी जो है वो सर उठा के जिएगा तिसलिए तमाम यहां पे सभी ने बाख लो सबस्तों बैटे लोगते हैं तर्जय भाला स्थी नवाराई बैटे लोगो गेडिय चाप लोगो। करवान ले जिए ठार कि लाय रिशानले है कि आ ख़र आए खर्वाद इन और खर्वान लेगे धकलोर है ऩाद हो शानल रहा जो अजिए युजद आप जद आपने को जद घर दो में इस तो जद टराए